असलाम अलेकूम कैसे हैं आप सब लोग उमेर इंशाला आप सब खैरिये से होगे आज मैं आपके साथ बढ़ी अच्छी सी रेस्पी लेकर हाजिर भी हूँ पहले भी मैं डाल चुकिए हूँ दही बड़े की रेस्पी इस बार मैंने अलग तरे से बनाये हैं थोड़ा ये दह रूट राई करें चलिए बनाना शुरू करते हैं दही भला इसके लिए मैंने 400 ग्राम माश की दाल लिया था और मैंने इसको 5-6 घंटे के लिए डिप करके रखा हुआ था ये अच्छे-छे सॉब्ट हो गई है अब हम इसको एक जाल में भड़ते हैं हम इसको थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मिहीन करके इसको अच्छा सा पीस लेंगे थोड़ा सा पानी डाल लेंगे हम इसको अच्छे से पीस लेंगे डाल को हमने पीस लिया है ना बहुत पतला और बहुत गाड़ा अब इसको हम एक बरतन में ट्रांसपर करेंगे और इसको अच्छे से फेटेंगे हम इसको एक ही डारेक्शन में फेटेंगे ऐसे डाल हमारी अच्छे से फेट गई है इसमें हम डालेंगे चार से पांच चॉप कीवी अरी मिर्च चार से पांच पत्ते हरा दनिया चॉप कियावा थोड़ा सा अधरत इसको अच्छे से मिक्स करेंगे हम हाथ को पीला करेंगे हैं अपना वरारा हम से अपने दही भल्ले बनाएंगे मैं दही बड़े की वेडियो पहले डाल चुकी हूं आप महा मसाला और चट्मी सब चीजे आप देख सकते हैं मैंने सब चीजे दिखा रखी हैं यह मैं दही भल्ले बना रही हूं वह मैंने दही बड़ा बनाया था मैं हम डालेगे थोड़ी सी चीनी पीसी की चीनी है मेरे पास चाय तो आप साबुट डाल सकते हैं इस कुछे से मिक्स कर देंगे हम इससे जरी भल्ले का स्वाद बहुत अच्छा आएगा कि अबने ओयल चड़ा दिया है अपना अब इस वह थोड़ा गरम होने देंगे तील हमारा गरम हो गया है अब हम इसमें अपने दही भल्ले डालेंगे कि यूपर ऐसे हम कि टेल डालते रहेंगे घरम घरम कि अब हमारे बन गये हैं इसके बाद हम इनको यह गौर्ड नमक नमक और गरम पानी में डाले हैं थोड़ा सा ही गौर्ड नमक डालकर मैं आपको मिलती हूं दही बल्ले हमारे बनकर तयार हो गए हैं अब हमने थोड़ा गरम पानी लिया है जितने भी हमको खाना है इतना हम इसमें डालेंगे इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक ओ कि इसमें डालेंगे घे गरम पानी में थोड़ी दिया लमण को डीथ करेंगें कि यह मुनको अच्छे से फेट लेंगे दही को थोड़ी सी शक्कर डाले हैं पिसी भी चीनी आने के हैं अब इसमें डालेंगे अपने दही भल्ले खलका साथ का पानी निकाल देंगा ऐसा दस मिनिट के लिए मैंने इसको गरम पानी में डिप किया थोड़ा सा ही इंग नमक डाला था प्रहले भी में वीडियो डाल चुकी हूं दही बड़े मैंने बनाये थे उसका थोड़ा तीरी कलग है बनाने का उसको भी आप जाकि मेरे चैनल पर पहला वीडियो भी देख सकते हैं आप दही बड़े का मैंने बनाया हुआ है अब दालेंगे इसमें इसमें सॉन्ट इसकी मेरे चैनल पर आप रेस्पी देख सकते हैं यह मैंने बनाना सिखाया हुआ है अब डालेंगे हम इसमें नमक अब डालेंगे हम इसमें दही बड़ा मसाला लेजे माशालला से हमारे लेजे माशालला से हमारे दही भले बनकर तयार हो गए हैं आप भी जरूर ट्राइए करें और मेरे को जरूर बताएं कि आपको कैसा लगा है पिलीज अगर ये वीडियो अच्छा लेगे तो लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को नए है तो सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स वीडियों इंशाला तब तक के लिए आला हाफिज